अंतरिक्ष में कई तरह की खगोलीय घटनाएं होती हैं, उनमें से एक होती है ग्रहण। दो तरह से ग्रहण लगता है, चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण। ज्योतिषी दृष्टि से ग्रहण को जितना माना जाता है उतना ही इसका वैज्ञानिक दृष्टि का महत्व भी है। चंद्रमा पर पृथ्वी की छाया पड़ने से चंद्र ग्रहण लगता है और आज चंद्र ग्रहण लगने वाला है। हालांकि 5 जून को लगने वाला ये चंद्र ग्रहण उपच्छाया चंद्र ग्रहण होगा, जो भारत, यूरोप, अफ्रीका, एशिया और ऑस्ट्रेलिया में दिखाई देगा। इस चंद्र ग्रहण की शुरुआत रात ग्यारह बजकर सोलह मिनट से हो जाएगी और 6 जून की रात दो बजकर बत्तीस मिनट पर इस ग्रहण की समाप्ति होगी। रात बारह बजकर चौपन मिनट पर ये चंद्र ग्रहण पूर्ण रूप से दिखाई देगा। चंद्र ग्रहण का सूतक ग्रहण के 9 घंटे पहले से ही शुरू हो जाएगा। उपच्छाया चंद्र ग्रहण में चंद्रमा केवल धुंधला पड़ता है, काला नहीं पड़ता, और ये धुंधलापन भी सामान्य रूप से पहचान पाना मुश्किल होता है। इसलिए इस तरह के चंद्र ग्रहण को उपच्छाया चंद्र ग्रहण कहा जाता है, जो कि आज रात ग्यारह बजकर सोलह मिनट से शुरू होगा। आपको बता दें कि जब चंद्र ग्रहण लगता है तब चंद्रमा पृथ्वी की परछाई में प्रवेश करता है और कई बार ये पूरा प्रवेश न करते हुए ऐसे ही बाहर निकल जाता है और सिर्फ पृथ्वी का धुंधलापन ही चंद्रमा पर पड़ता है और इसी चंद्र ग्रहण को उपच्छाया चंद्र ग्रहण कहा जाता है। और आज लगने वाला चंद्र ग्रहण साल का दूसरा चंद्र ग्रहण है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.